यू वाट्स आप गाइस कैसे आप सो भी लोग वालकम बैक टू अनेदर गेमप्ले वीडियो तो गाइस आज हम लोग दुबारा से कहलने जा रहे हैं जीडियर फाइव तो जैसे कि आप सो भी लोग को याद होगा कि लास्ट एपिसोड में हम लोग उन्हें अपने शूरू म कि आज के आज ही डामेंट केसीनों का ऑनर बनना है अब यह बात आप लोग लोग को अच्छे से मालम है कि अगर द्रेकर कोई और चाहना बन जाता है तो वह बहुत जब् wines तो इसलिए पने दोस्ते बात है बहुत पावर भी आजाएगी तो इसलिए पने दोस्ते प्लान के काम करते हैं के पास करीदने चलते हैं बेचेगा तो ठीक है अधर्वाइस डगन बॉस्त को उड़ा देंगे बट अपना प्लान वहां पर फेल हो गया क्योंकि वह दोनों दो क्रेश करवा दिया था जो कि इधर पीछे एक बहुत बड़ी लेक में आके गिरा था सही है कि किसी के घर के या फिर किसी सिटी में जाके नहीं गिरा वरना बहुत लोग मारे जाते हैं और सबसे बड़ी बात वह जो रिच मैन है उसने अभी दुबारा से मुझे मिलने के ल लेता हूं क्योंकि यहां पर रहते रहते पूरा एक हफता हो चुक है यहां पर रुकने के लिए मुझे लेस्टर नहीं बोला था क्योंकि उसने का था भी सिटी आओगे तो विल्कुल भी सेफ नहीं है वह सकता है डगगन बोस ने अपने बंदे हमारे पीछे लगा रखे ह थोड़े बहुत उसमें समान और एका पिस्टल अपने पास है वरना तो अपने पास कोई वैपन ही नहीं है अभी अपनी सेफटी के लिए इसलिए भाई अभी थोड़ा चुपके रहना पड़ रहा है आपर बाकि बैक्स मेरे अंदर वाले रूम में है बैक्स उठाके आत्रूम में वेट है तो मुझे यहां से बाहर चल ला है काफी ज़्यादा बड़ी है रूम था हम लोग पूरे एक हफते यहां रेंट पे रहे हैं और रेंट जो है वो लेस्टर ने ओनलाइन पे कर दिया था अपने पास पैसा भी नहीं है वेपन भी नहीं है और गाड़ भी हम लोग किसी और की लेकर गूम रहे हैं बटा लॉस सेंटोस में हमारे पास बहुत कुछ है तो यह मैंने स्टार्ट कर दी कार कितने जाता बड़ी है तरीकिसे की हैडलाइट स्टार्ट हो रही है यह देखना अभी यहां पर चो हैडलाइट है जैसी मैं गाड़ी उन कर लेकरी है वैसे थोड़ी पुरानी सी थीम की है मतलब यह कोई पुरानी गाड़ी नहीं है इसका डिजाइन कुछ इस टाइप का है जैसे देखने में लगे कोई बहुत पुरानी गाड़ी है वैसे जो भी कहो पता नी इस कार में कैसी अजीब-जीब सी चीज़ें लगी है से इसका नाइट्रो बूस्टर होगा या फिर कुछ अजीब सा इस गाड़ी का पावरफुल एंजन है बागी इस गाड़ी के अगर खास बात देखे तो वो यह है कि इस गाड़ी में सबसे पहले चीज़ हाइड्रोलिक्स है वो भी चारो साइट के और सबसे बेस्ट यह ग रख नहीं पढ़ने वाला लेट्स को अभी जल्दी से इस गाड़ी को भगाता हूं मैं फुल स्पीड में और सीथा रिचमैन के पास चलते है क्योंकि उसने मुझे मिलने के लिए बुलाया है अपने पास वो भी पलीटो में पता नहीं उसे कौन सी मीटिंग करनी है अब ड जैसे वो डैमेंड कसीनों उसके पास के और डैमेंड कसीनों का ओनर वनना उसका बहुत पुराना सपना दा फिलाल मैं कोई घलत रास्ते पर तो नहीं आ गया हूं मैं लोस्ट गैंग के एरिया में जा रहा हूं अब यहां पर खाली पीली की लिडाई होगी न तो गड़ प गाड़ी बहुत ज्यादा स्लाइड होती है लेकिन वाई इसके ग्रिप यहां भी मस्त बनी भी है अब पताने हूं इस गाड़ी का टायर्स की बात है या फिर जो भी है फिलाल भगाते हैं अभी इसको ओल्राइट गाइस तो भी फिलाल मैं अपनी गाड़ी लेके पहुचन लेकर चलते हैं जहां पर वो जाता है पूरी सिक्यूरिटी लेकर चलता है में गेट पे भी दूदू गाड़ियां और बॉडी गाड़्स लगा रखे हैं फिलाल उसको इतने बड़े लॉस सैंटॉस में कि यही कबाड़ गाउं मिला था मिलने के लिए पता नहीं आकरकार कहां पर है सारी की सारी गाड़ियां यहां सामने खड़ी है वो नीचे हमारा वेट कर रहा है वाव लेट्स को फड़ाफट से अपनी गाड़ी को यहां पर सही से पाक करते हैं क्योंकि मुझे अपनी गाड़ी बिल्कुल भी गंदी नहीं करने यह काफी ज़दा महंगी का देखने में गंदी है बठाने महंगी है फिलाल भी जल्दी से में नीचे चलता हूं भाई बहुत ज्यादा सिक्योरटी यहां पर लेकर आया है इतनी सारी जीव वैगन कहां कहां टिका के खड़ी करी है और चारों तरफ से एरिया को मतलब फुल सिक्योर कर दिया है थोड़ डायमंड कसीनों का ओनर बन गया है तो शायद से कुछ ना कुछ हमें अब देने वाला यह गिफ्ट में और राइट गाईस तो अभी ना मेरी फिलाल इससे बात हो चुकी है और यार इसने तो ना सच्ची में बहुत जादा सर्प्राइस कर दिया मिरको मतलब कि अभी नहीं हमें कह रहा है कि तुम कुछ भी करके डायमंड कसीनों को ब्लास्ट कर दो मतलब उसे पूरे को पूरा डिस्ट्रॉई कर दो अब वो इसलिए क्योंकि डगण बॉस इसका दोस्त होने के बावजूद इसको डायमंड कसीनों नहीं देना चाहता है और इसका कहना यह है कि इसके जितने पैसे वांगेंगे यह में उतने पैसे देने वाला है इसके इतना पैसा होगा भी मेरे को यह नी समझा रहा क्योंकि मैंने एक बहुत बड़ा अमाउंट सोच लिया है फिलाल अभी इतनी बड़ी डील सामने से मिली है तो मैं इसे बिल्कुल कैंसल नहीं करने यह वाला है क्योंकि इसमें अपने दो फायदें तो अपने सारे रास्ते क्लियर हो जाएंगे फिलाल यह तो अपना यहीं पर रहने वाला है हम लोग फड़ा फट से पनी गाड़ी लेकर निकल लेते हैं बे भाई नया वाला ट्रक क्या ले आया है मेरे मेरे में ले आके ठोक दी वैसे गलती मेरे थी पागिया चोड़ो अभी फिलालना चल्दी से मैं घटिया चला रहा हूं या यह लोग आख बंद करके गाड़ी चला अब अब बहुत आख लगाए उसने ट्रैवर फ्रैंक्लिन और अंडर वॉटर माफिया को कहीं पर देखा है मतलब ट्रैवर जिंदा है उसके कहने का मतलब यह और फ्रैंक्लिन भी किसी गलत जगा पर पाया गया है फिलाल भी वहीं पर चलके लेस्टर से बात करते हैं पू मैं खुद रास्ता बोल जाता हूं कि वह था कहां पर उससे लेस्टर भी भूल जाता हूं का बागी यहां हो जगा यही है और अभी मैं अपनी गाड़ी लेकर यहां पर पहुँच चुका हूं एक काम करते हैं अपनी गार को रही तरीके से पाक कर देता हूं क्योंकि बाकि बैग मैंने अपना कार मी रख दिया है फिलाल अभी जल्दी से हंदर चलते हैं और देखते हैं कि लेस्टर यहां पर है या फर नहीं ओ भाई भाई यह सीक्रिट वेस्ट में जाना तो सची में बहुत ही अजीब सी फील आती है जैसे पता नहीं कैसी जगा पर जा रह वाईट गाइस तो अभी ना मेरी फिलाल लेस्टर से बात हो चुकी है और मैंने इसको पुरा का पुरा सीन बता दिया कि एक बंदा हमें बहुत सारा पैसा देने के लिए रेडी है बस हमें कुछ नहीं करना उसको डामेंड कसीनों का ओनर बनाना है मेंस डामेंड कसीनों उ करें हैं और उन्हीं किसी कैमरा की यह एक फूटेज है और मुझे भी से प्ले करना होगा देखते हां कि इसमेंसा क्या है ओके तो अभी ना फिलाल मैंने इस वीडियो क्लिप को प्ले कर दिया है बाकि एक बार यह आप लोग अगर अराम से जूम करके देखोगे तो वह अरे घर से एसकेप कर गए और पकाउ से एसकेप करवाने में फ्रैंक्लिन का ही आता है और यह जो जगह है कोई और नहीं यह डगन बॉस का घर है भाई अभी मुझे कुछ नहीं समझा रहा है अब सब कुछ लेस्टर से पता करना होगा आखिरकार सीन क्या है ठीक है तो और इसनाइम यह तीनों यह अंडरवटर माफिय के लिए काम कर रहे है और अफूसकता है अंडर वाटर माफिय वह बहुत ज़दा पैसा दे रहा हो और उन पैसों कि लालच के चक्कर में कहीं यह लेस्टर मेर कोई आके ना मार डालें तो इसलिए यह हमें मारे हमें इन्हे मारना तो नहीं होगा बठाँ इन्हें पकड के एक जगा बंद करना होगा फ्रैंक्लीन को लैसर एक जगा पे कोल करके भुला रहा है और कह रहा है कि तुम वहाँ पर जाओ और पीछे से अटाक करके दोनों को पकड कर ले आओ भाई वो दोनों आ रहे हैं वहाँ पर मतलब अंडर्वाटर माफिया और फ्रैंक्लीन उन दोनों को पता नहीं के लिए पीट पाऊंगा या फर नहीं बठा जो भी है मुझे दोनों को भ्योश करना है और इस गाड़ी में भर के लाना है और एक जगा पर बंद कर देना है और वहां से उन्हें भार ने निकलने देना क्योंकि वो डगण बोस के ओर्डर इस टाइम मानने पता नहीं या उसने कितना पैसा दे दिया कि फ्रैंक्लीन ने अंडर्वाटर माफिया को सब्सक्राइब कर देना है तो तो अभी फिलाल में अपनी गाड़ी लेके सिधा उस लोकेशन पर पहुचने वाला हूं जहां पे थोड़ी देर में फ्रैंक्लीन और अंडर्वाटर माफिया आने वाले हैं बड़ उनके आने से पहले मुझे वहाँ पे एक छोटा सा काम करना है क्योंकि लेस्टर ने हमें बोला है कि जैसी वो आएंगे वैसी हमें अपनी गाड़ी ले जाके उनमें ठोकनी है और ये गाड़ी बहुत जादा मजबूत है चाहे वो किसी सूपर कार में आये ट्रक में आये या फिर किसी भी हैवी विकल में आये ये गाड़ी उसको अराम से टक कर दे सकती है और एक खतरनाक आक्सिडेंट कर सकती है लेकिन हमें बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना है बाय चांस वो लोग उस एक्सिडेंट में बच जाते हैं तो उन्हें बिल्कुल भी पता नहीं चलना चाहिए कि आकिरकार ये एक्सिडेंट करा किसने इसलिए यहां पर मुझे कुछ बॉम पहले से प्लांट करने है जैसी वो लोग यहां पर आएंगे वैसी मैं इस बॉम को आक्टिवेट करूँगा और इस बॉम से यहां पर बहुत तगड़ा स्मोक निकलने वाला है और उस स्मोक से इस पूरे की पूरी एरिया में धुआ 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 हो जाएगा और तुरंत मैं उन्हें ठोक के फटा फट से अपनी गाड़ी में भरूँगा और जहां पर मुझे लेस्टो ने मिलने के मुझे कोई मतलब नी फिलाल यहां पर मैंने बहुत सारे बोम लगा दी है अभी मेरे साफ से कोई भी घरबन नहीं होनी चाहिए जैसे वो लोग आएंगे वैसी यहां पर स्मोक हो जाएगा और मुझे अपनी गाड़ी लेकर यहां से निकलना होगा क्योंकि लेस्टन ने ब पाता चल रहा है इस गाड़ी के आगे कुछ तो खतरनाक मशीन सी लगी वे जिसमें से गंस मितलब की फायर हो सकता है बड़ नहीं यह शाह से नाइट्रो बूस्टर ही है फिलाल अभी मैं इधर तो खड़ा हो गया हूं मैं काम करता हूं सामने वाला जो माउंटेने ना सामने वाला रोड भी पूरा खाली है वेट करते हैं यहीं पर क्योंने घुमाफी राके आना तो यहीं पर है फिलाल अभी मुझे यहां पर वेट करते करते 10-15 मिनट हो चुके और वेट सामने से दो बाइक आ रही है और इस बाइक पर अंडरोटर माफिया और पीछे यह फ फुल सेट है फटा फट से मैं काम करता हूं पीछे जलके अपनी गाडी में बैठता हूं बठा उससे पहले ना गाइस मुझे जल्दी से जल्दी 0-1 डाइल करना होगा अधर्वाइस वो जो बॉम है वो एक्टिवेट करने का सीक्रेट कोड है बस मुझे डाइल करना है वो एक्टिवेट हो चुका है लेट्स को फटा फट से चलके में अपनी गाडी में बैठता हूं एकदम मस्वा पे धुआ हो चुका है और अभी मुझे जाकर इन दोनों को एकदम भढ़िया तरीके से ठोक देना तुमारी एसी कि तैसी भाई अभी पटक दिया ओ वेट फ्रैं इनको उठा के अपनी गाडी में डालता हूं वड़ावर्ट से सबसे पहले ओके गाइस तो अभी ना फिलाल मैंने अंडरोटर माफिया को अपनी गाडी के बूट में डाल दिया है और अभी वड़ावर्ट से मुझे स्ट्रंग के गेट को क्लोस करना होगा बाकी जो फ्रै के बारे में में बिल्कुल आइडिया नहीं था कि इसी ने अंडरोटर माफिया को हमारे घर में घुष के एसकेप करवाया है और अभी डगन बोस के लिए काम कर रहा है बाग यार जो भी हो अभी हम मतलब मैंने इन दोनों को पकड़ लिया है और लेस्टर ने मुझे जिस अब इनके साथ क्या करने वाला है बठा इतना जरूरुर बता है कि अब इनके साथ कुछ तो बहुत गलत होने वाला है फिलाल लेस्टर भी यह पर आ चुक है नाइस अपनी गाड़ी में काम करता हूं बाहरी खड़े गरता हूं फ्रैंकलीन को बाहर निकालते हैं अंतर ले को लेस्टर ने उल्टा लटका दिया है और साथ ही अंडरोटर माफिया की तो बहुत ही गलत वाली कुटाई चल रहे है पीछे ले जाके मुझे बहुत जादा पूरा लग रहा है फिलाल फ्रैंक्लिन के लिए डंडे मार मार के भाई सब इसकी हालत क्या कर दिया है यह डगन पास जाके बिलकुल ऐसब दावाश बन रहा है आते हम कुछ जानते ही नहीं फिलाल ही मैं इस पो बुरी तरा पीटने वाला हूं साथ ही मैं इसको भी मारने वाला है कि इसकी है कि तैसी भाई सब घर से निकला कैसे भार अब इनको चोड़ो भी अभी लेस्टर ने मुझे कि मुझे भी फड़ाफट से ट्रावर को भी पकड़ने के लिए जाना है क्योंकि जब तक ट्रावर उनके पास है तब तक डगण बोस को मारना बहुत मुश्किल है लेस्टर गेट बंद करके इन्हें पीट रहा है थाकि बाहर ना जा पाए और ना यह बाहर का कोई बंदा अ पर पुलिस आ गई है बट मुझे समझ निया रहा पुलिस ने इन्हें देखा या फिर नहीं देखा मुझे कुछ नी बता भाई मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे किसी ने पुलिस को बता दिया है पता नियार मुझे बिल्कुल नहीं समझा रहा कि आखिरकार यहां पे पु तो कर रहा है और पुलिस वाले अपनी गाड़ी मेरे पीछे ला रहे आ जाओ तुम मेरे को नहीं चेस कर पाओगे फड़ाफट से भी मैं भाओ वेट ठीक है अब आजाओ हाँ तो फड़ाफट से भी मैं निकलता हूं यहां से सीधा लॉस सेंट उसके लिए इनको लेस्टर स है मैं सब कुछ वैसा वैसा करते जा रहा हूं और आज जो अपना प्लान चल रहा है उस प्लान के अकॉर्डिंग हमें डायमंड कसीनो को डिस्ट्रॉइ करना है और डगगन बॉस को भी मारना है लेकिन नहीं मारना हमारा काम है पर जो अपना दोस्त है रिच मैन उसने बोल और शायद मैं थोड़ी देर में उन्हें पीछे छोड़ने वाला हूं ठीक है मैं भी सिटी में आ चुका हूं यहां पर मुझे कोई ना कोई तो बड़ी असी जगा मिल चाहेगी चुपने के लिए वैसे मैप में डिटेक्ट हुए कि एक गाड़ी पीछे से आ रही है अभी ज़दा गंदी हो चुकी है प्लस यह बहुत ज़दा डामेज हो गई है गंदी से कोई फरक नहीं बढ़ दा बर्ट इसका जो आगे वाला टायर है ना जब पुलिस चेस कर रही थी तो यह ठुकी और आगे का टायर जो बहुत बुरी तरह मुड़ गया है उसमें प्रॉब् पर है या फिर कहीं फरार ओरोक है खैर वो तो हमें वहीं पर जाकर मालूम पढ़ने वाला है बठा कुछ भी हो जाए मुझे आज के आजी ट्रावर को भी पकड़ना होगा क्योंकि जब तक वो डगन वोस के साथ है हम लोग ना ही डामेंड के सीनों ब्लास कर सकते हैं ना ही डगन वोस को पकड़ सकते हैं तो अभी ना फिलाल मैं अपनी गाड़ी लेके सीथा ट्रावर के विलेज सैंडी शॉरस में पहुत चुका हूँ और अभी ना मुझे लेस्टर का कॉला है था और उसने हमें बोले कि अपना जो प्लान है ना डगन वोस को पकड़ने का और ड भीड में हम लोग इसली अंदर जा सकते हैं और डामन कसीनों को ब्लास करने के लिए में बहुत सारे बॉम अंदर प्लान करने होंगे तो अपना काम बहुत ही इसली सकस्फुल हो सकता है फिलाल अभी मुझे ट्रावर को पकड़ना होगा क्योंकि ट्रावर डगन बोस के पा दिया क्या क्या पूरा सीन है अभी फड़ापट से मैं चलके अंदर देखता हूं ट्रावर क्या पता घर पी बैठा हो यार अपना मस्ती में अब यहां पर नहीं है पर साथ के साथ जससे मिलने के लिए हम लोग यहां पर आए है उसका दोस्त रॉन वह भी यहां पर नहीं यहां गया तो अभी हम लोग इससे बात करने वाले हैं कि आखिर ट्रावर कहां पर है तो गाइस अभी ना मेरी ट्रावर के फ्रेंड रॉन से बात हो चुकी है और मैं खाली पीली ट्रावर को लिए के टेंशन में था कि यार आखिरकार इसको किसने मारा है मुझे उसका अटक करा यह सब कुछ मतलब वो डगन वोस के लिए वैपन डीलर का काम कर रहा है जितने भी वैपन अब लॉस सैंटोस में आएंगे वो सारे के सारे डगन बॉस से ट्रावर के पास आएंगे और ट्रावर उन्हें ले जाके बेचेगा सब लोगों को वो भी डबल ट्रिप लोग हैं और वो जगह है अपनी सैंडी शौरस की एरलाइन तो फड़ा फड़ से भी हम लोग वहाँ पे पहुचते हैं और मारते हैं ट्रावर को जिन्दा निमारना बस पकंड़ना है ओके गाइस तो अभी ना फिलाल मैं अपनी गाड़ी लेकि सैंडी शौरस की एर फिल् इंपोर्ट एक्सपोर्ट करता है यहां पर एर फिल्ड है तो वहीं से वैपन साते हैं अधर कंट्रीज मुझ आते हैं लौस अंटोस में बिखते हैं त्रावर ने थोका दे के बहुत बढ़ी गलती करी है फिलाल रॉन यहां पर पहुच चुका है मैं भी अपनी गाड़ी यहां पहुच गया हूँ और एक जो बढ़िया बात है जो मैं आपको बताने वाला था वो यही है कि कुछ वैपन्स जो ट्रावर के पास थे ना उसमें से रॉन ने भी हमें कुछ वैपन्स दी है जिससे हम लोग ट्रावर को नहीं बारेंगे बटियां की जो सिक्योर्टी ह अट लीस्ट उसको हैंडल कर पाएंगे फिलाल अभी जो अपना दोस्त है रोन वो इस टावर के उपर खड़े होकर बनाकुलर्स से उस पूरे के पूरे एरिया को स्काउट कर रहा है मतलब चेक कर रहा है कि यहां पर ट्रावर है या फर नहीं बाकिया इतनी दूर से कुछ आड़े खड़े बहुत ज्यादा देर हो गई है और काफी ज्यादा रात हो चुकी है और रॉन कह रहा है यह एकदम पॉफेक्ट टाइम है क्योंकि इस टाइम पर यह लोग अपने वेपन्स होगारा लोड करना स्टार्ट करते हैं क्योंकि वह दूसरी कंट्री में जाने के रहा हूं कहां पर है तू ओके ठीक है ठीक है ठीक है अभी अंदर जाने वाला है और हमेंसे थोड़ा बहुत कवर देने थोड़ी दिख रहा है तू चल अंदर मेरी स्टाइपर में बड़ी कोई प्रॉब्लम वाली बात नी है लेक्स को इसको भी हमने आगे बढ़ने के लि मुझे लगता नी है कि यहां पर भी कोई भी प्रॉब्लम होने वाली है गार्ड अंडर था कंट्रोल तावर ओके विट ओ भाई यहां पर एक बंदा कड़ा हुआ है मुझे एक शॉट में से डाउन करना है 3 2 1 बहुत ही तगड़ास के हैडशॉट मैंने यहां पर बजा दि यहां पर जो लाइट से इनको फोडना पड़ेगा था कि जो पीछे से गाड़ी आ रही है वो इस बोडी को देखना लेए था प्रोपर एक लाइट होड़ती है फिर हुटक है ओके तो जैसा यह आटो कि इसमिए बाहर निकले का मुझे तब इसे मारना है बस इस बंदे को देखना ले बहुत ज्यादा यहां पर ट्रावर से वेपन्स खरीतने हैं लोस्ट गेंग के बंदे हैं भाई भाई-भाई-भाई-भाई-भाई-भाई-बहुत साही बिजनस में में ट्रावर ठीक ह तो अभी जैसे बाहर निकलेगा मुझे इसको मारना है जल्दी से बाहर आ जा भाई यहां पर अगर भी ठीक है लुक जाओ फोन पर बात कर रहा है निकल तेरी ऐसी कि दैसी लेट्स को इसको भी मैंने मार दिया है बाकी ओ उपर यह भी गया बस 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 अभी और कोई तो नही तो लेट्स को भी शाब बहुत बड़ी गलती हो चाथी इभी तर फे एक बंदा हो रहा है उसमें कोई मार आ रूह देुर्ण अबर जो बंदा मार हूँ थे क्uli OUT मैं यह संब बहुत बड़ी प्रोल्म पारहिए है हाँ ठीक है तू चल अपना में देख रहा हूं यहां पर कोई प्रॉब्लम नहीं होगे वाही हो तो सही है एक ही बार में हम लोग माक्सिमम हेट शॉट इने मार पा रहे हैं थोड़ा सा वरना बहुत बढ़ी प्रॉब्लम हो सकते हैं यहां पर क्योंकि लॉस्ट यहां पर एक कर तो में लोग लोग इनको टपका रहे हैं बाकी यहां अगे भी कुछ है मॉस्ला मॉसम काफी ज्यादा बढ़ी हो एंगके लेकिन राउन इस शुझा इन आ डू बहुत ज्यादा कर चुक्राब चुकिया है ट। 빵 कि थी वर क्यान का अग्रिक भाई इसित लग्राइब तो प्रवास ने अग्रें अ में से वह हुआ हैं हेलीकॉप्टर ही हैलीकॉप्टर का यह जाप वीक्उप्टर वहाँ हैं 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 अग्रम Васब भाई फिलाल अभी में कुछ अलके मुझे इस गाड़ी में बैठना होगा वो जो हेलिकॉप्टर है वो वहां नीचे गिर चुका है जहां पे रॉन था उस जगा में बोट बुरी तरा आग लग चुकी है अगर मैं जल्दी से जल्दी नहीं पेचाना तो बहुत बड़ी दिक्कत हो यहां बहुत ज़्यादा बंदे मुझे ना पहले कवर लेना होगा वरना यह बैंड बजा देंगे यहां राइट से भी काफी सारे बंदे आ रहे हैं मुझे ने मारना नहीं पहले अपने आपको कवर में ले जाना होगा वरना यह लोग बाहर बीनी निकलने देंगे लिए यहां पर एक बंदा हो रहा है यह भी गया यह भी गया लॉस्ट के तीन से चार बंदों को तो मैंने यूइट अपका दिया है वाकि आगे एक बाइक खड़ी है बट उस बाइक को लेके मैं भागूंगा थोड़ी यहां पर भी मुझे इनसे लड़ना ही पड़ेगा वेट वे देर से यहां पर मेरा वेट कर रहा है और यह बिल्कुल सही कहा रहा है कि अभी हमारे पास ना यहां से भागने के लावा कोई और ओप्शन नी है क्योंकि इदर एक नहीं दो नहीं बहुत सारे लोग हैं मदब इदर लॉस्ट गैंग भी है डगवन बॉस की सिक्योरिटी भ पुरा क्लियर है फटा फट से भाई भगा ले इसको बाकि भी मुझे यह बाला ब्लास्ट करना भाई जाफ यह बहुत गलत है इनके लिए अब रोण जल्दी भगा प्लेन क्या कर रहा भाई हेलो यह तो सामने से आए जारे माई एक के वाद एक वैन लेके मुझे नी पता अब मुझे क्या करना चीह है वेट अगर अगर यह प्लेन उडाया का तो भी मैं गिर सकता हूं अगर एक भी बुलिट लगगे तो भी बड़ी प्रॉब्लम हो सकते हो पीचे से बाई करा रहा है लेट्स को यहां पर मैंने इसको मैंने मार दिया है जल्दी भगा यार क्या क अब भी तो फिलाल थोड़ा सेफ हैं अब लोग मुझे मुझे अबी ब्लेन में जाना होगा क्या होगा ओके लैट्स को फटा फटा भी भाई अभी अबने महां से जंप मार दिये भी मेरे को भाग कि उसमें जाना होगा वरना बहुत बड़ी प्रॉब्लम होगा पीछे से यह कहां के बैठ क्या अपे अभी एक सेगिंड इसकी है इसकी मैं बजाता हूं लेट्स को फटा फट से ना प्लेन को मुझे लेकर ऊपर चलना होगा क्योंकि भाई वापिस निचे नहीं अभी रोन ने तो प्लेन उडालिया मुझे भी फटा फटा जाना होगा बाकि यह ज पीछे पीछे चलते हैं उस वाली एयर फील्ड पे वापिस लैंड जो करना हमें अभी ना फिलाल हम लोगों ने इन लोगों से पीछा तो चुड़ा लिया है बट यह कोई असान काम नहीं था बाकि मैं इस प्लेन को इस तरीके से क्यों आ रहा हूं भाई बहुत गलत वाला जो कि अपने लिए बहुत बड़ी दिक्कत वाली बात है फिलाल मैं इस वाली एर फील्ड पर आचुका हूं अपने प्लेन को फड़ा फड़ से यहीं पर लैंड करवाते हैं अपने पास अभी कोई अप्शन नहीं है मुझे वापिस से जाना होगा लेस्टर के पास उसे करना होगा डामन कसीनो को ब्लास करने के लिए बस यार सब हो जाए लेकिन ट्रावर ना है लड़ने क्योंकि हर एक को हैंडल कर लेंगे बट ट्रावर अगर आया तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है वैसे इतनी ज्यादा डरने वाली बात नहीं यह जो कामें हमें के बीट रहेगी उसी भीड का फायदा उठाकर हमें चुप-चाप से अंदर एंटर होना है बाकी पूरा प्लान है में लेस्टर बताने माला है तो फड़ा फट से इस गाड़ी में बैठते हैं और निकलते हैं सीदा लो सैंटॉस के लिए बिना किसी देरी के लेट्स को ओके तो अभी मेरी फिलाल लेस्टर से बात हो चुकी है और वो कह रहे है कि हमेना कुछ भी करके आज के आज ही सारा का सारा काम करना होगा क्योंकि आज है हेलोवीन और आज ही है डायमंड का सीनो में वो पार्टी जिस पार्टी का में इंतजार है फिलाल उसने मुझे लोग सैं में एक टाइप से परफोमर बनकर एंटर करने वाले हैं मतलब हमें ऐसे स्टंट्स वगारा मारने होंगे बाइक से और हमारी गाड़ी जो है एक टाइप से वी आईपी एंट्री हमें मिलने वाली है डाइवन कसीनों में जो कि बहुत जादा बड़े रहेगा कुछ टाइम पह करता करता हूं लेस्टर से की आखिरकार यह मुर्गी को देखो बाई इतनी जादा बड़ी जगा इसको मेरी गाड़ी की नीचे कुसने साइड से निकल ले हो हानी तो हाँ ठीक है फिलाल यहां पर अभी जल्दी से मैं चलता हूं यह यही है वो गिराज लेस्ट को देखते बोलने रहा और बहुत तेज मारती मैंने कलती से उसके सारी खेर चोड़ो भी मैं अंदर ही चलके देखता हूं आखिरकार क्या सीन है यहां पर कोई भी नजर निया ओ भाई वेट एक सगेंड वाई साब वेट यह बाइक है यह फिर कोई रॉकेट है मुझे बिल्कुल नही बाइक टायर चोटा है वीचे का बढ़ा है और एक टायर राइट लेफ नहीं हो रहे है यह एक्चलिए टिल्ट और है पता नहीं से बाइक रोट ओ वाव बाइक भी टर्न का रहे है फिलाल अभी मुझे ने इस बाइक को जल्दी से लेकर पहुच ना होगा लेस्टर के पा कैसे करने वाला हूँ हलकिसी एक पाइवीट यह देखो यह ब्रेक है और जैसी मैं रेस दे रहा हूँ यह बाइक सिफ और सिफ एक तीन सेकिंड के अंदे 200 किलो मिटर परा टेच कर जा रही है और इसकी स्पीड बहुत ही जादा है इस इस बाइक की माक्स स्पीड कितनी है म उससे पहले मैं अपनी स्पीड कम कर लेता हूँ एक बार ही हलका सा स्टन्ट मार के देखते हैं क्योंकि जहां जाना है वह लोग भी स्टन्स करवाने वाले हैं थ्री तू वाइट भाई ऐसे नहीं रुख जो थोड़ा रस्ता काली वने दो हाँ थ्री तू वान वेट ओ भा पर मुझे स्टन्स करके दिखाने हैं ताकि वो लोग मुझे अपने साथ डामन का सीरो में परफॉर्म करने के लिए ले जाएं फिलाला भी जल्दी से ना मैं अंदर चलता हूँ यह जगा यार बहुत ज्यादा बड़ी है और मुझे इसके बेस्मेंट में जाना है फड़ा जा रहा हूँ वो लोग बाइक देखके अपना सेलेक्शन कर लेंगे मुझे तो ऐसा लग रहा है फिलाल अपनी बाइक मैं यहां पर कड़ी करी थी लेट्स को जल्दी से मैं बाइक में बैठता हूँ और गाडी के साथ अरीना में एंट्रोने का जो रास्ता है वो शाथ से आगे वाले कट से बस वो कट मुझे जल्दी से लदी मिल जा है मुझे बिलकुल भी लेट नहीं होना है क्योंकि साथ बजे जैसी अंधेरा होगा ना सम्मलो डामन कसीनों कि जो हैलोवीन पार्टी है वो स्टार्ट हो जाएगी पूरा शाहर बंद हो जाएगा बंदी नहीं हैं बट अपना सेलेक्शन होने ही वाला है क्योंकि यह जो बाइक है यह लेकर वेजिए और शायद से इन लोग को भी यह बाइक पसंद आने वाली है फिलाल अभी जल्दी से हम लोग चलते हैं यहां पर और अपना नाम यहां पर लिस्ट करवाते हैं लेट्स को तो मेरी इंसे बात हो चुकिए और यह कहरें नाम ऐसे फ्री में लिस्ट नहीं होने वाला मिंस पैसे भी नहीं लगेंगे बट हमेना इनको कुछ स्टंट्स मार के दिखाने होंगे इस जगह पे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अपनी जो बाइक है इसको जल्दी से स्टेडियम में लेकर चलते हैं श्याद से मिर कुछ वाले रास्ते यहां पर आके बाइक फिसल जाएगी लेकिन यह इस बाइक के लिए बहुत ज्यादा आसान था क्योंकि इस बाइक की जो टायर्स की ग्रिप है ब्लस बाइक की जो स्पीड है वह बहुत ज्यादा तकड़ी है एक बेस्ट में मुझे प्रॉब्लम नहीं आ रही भाई मितलब एक नॉर्मल रास्ते की तरह मैं यहां पर बाइक चला रहा हूँ बागी यह कुछ अजीब है बाइसाब यह बहुत डेंजरस स्टन्स है यहां पर यहां पर भी आपनी बाइक उपर ले जा सकते हैं ओ लेक्स को यह यह मैं का लिए अपनी बाइक ठीक है मेरे साब से इतना होगा इन लोग के लिए इतने तगड़े स्टन्स यहां पर आज से पहले शाया दी किसी ने मारे हूंगे क्योंकि इन स्टन्स को करने के लिए चीह होते है प्राक्टिस या फिर एक अच्छी बाइक जो की मेरे पास है और फिलाल क्या ही तगड़ी जंप मारके मैं नीचे आ लेना हमें एक हैलोवीन कोस्ट्यूम का जुगाड करना होगा तभी हम लोग इनके साथ मिंच इनके ग्रूप के साथ जा पाएंगे ओके गाइस तो अभी फिलाल मैं मेस बैंक अरीना वार स्टेडियम से बाहर आ चुका हूं और अभी मैं जाने वाला हूं फड़ा-फट से एक बड़िया से शॉप पे जहांसे मुझे अपना मन चाहा हैलोवीन कोस्ट्यूम मिल जाए क्योंकि जैसा कि उन लोगों ने गाता कि अगर हम उनके ग्रूप के साथ जाना है तो हमें एक कोस्ट्यूम चाहोगा है हैलोवीन वाला क्योंकि भाई आज हैलोवीन है सारे बहुत जादा लोग नजर आ रहे हैं कई ऐसा तो नहीं कि हैलोवीन के डाइम पर सब लोग यहां पर अपना एक दाम मस्त घूमने आते हो वेट भाई साब यह क्या अभी तक हम लोग ट्रावर के गावों में और हाईवे और गूम रहे थे वटभी में सीटी में आगे पता हैर के डाइम पर वाव अभी फड़ावट से मैं भी अपनी गार इदर उदर घुमांके देखता हूं कि आगरकार यहां पर हो नहीं कि भाई बिल्कुल देखने में लगी नहीं कि लो सेंटों से यहां पर इतनी चादा डाकोरेशन हो रखी है हर एक जगा को ठक दिया है या जलता हूं यहां पर बहुत सारी शॉप से पर इस मार्केट में भी बहुत ज्यादा बीड़ों रखी है यार मतले पैदल चलनी की भी जगा ढंग सी नहीं है कर मैं वैसे बाइक चला रहा हूं पैदल नी जा रहो है लो सॉरी सॉरी मेरी गलती नहीं इसमें यह जगा बहुत लेट्स को अभी अंदर चलके अपने लिए बढ़िया से कॉस्ट्यूम खरीद लेते हैं जो कि अपने पर बहुत जादा सूट भी करेंगे तो मैं पहले च्रैक कर लेता हूं कि मेरे पे कौँछे सही लगने वाले हां से अपनी थोड़ी लुक देख लेते हैं ठीक है अभी यह है एक जॉकर आउटफिट वैसे ना इस आउटफिट में थोड़ी बद प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि इसमें लोग और एक बहुत तगड़े क्रिमिनल लग रहे हैं पता चला यह ड्रेस तेकने के बाद हमें कसीनो में एंट्री नहीं विल रहे हैं फिलाल यह भाई सा साथा बढ़िया मौसम था यह बारिश कहां से शुरू हो गई इस टाइम पूरी सिटी में सब लोग अपने लिए बढ़िया बढ़िया कॉस्ट्यूम्स पर्चेस करें और उस भाई सब जी को देख ओ तेरी एसी ओ सही में मैं उसे बस जराना चाहरा था और मैंने हलकी सी र रास्ते पूरे गीले पड़े हैं तो टायर्स बहुत गंदे स्लाइड मार सकते हैं इसलिए अराम से चलाते हैं बाइक को पूरा का पूरा शहर इस टाइम अच्छी तरह से सज्जा दिया गया है बिल्कुल लगी ही निरा कि मैं लॉस सेंटॉस में घूम रहा हूं ऐसे लग बहुत ज्यादा डेंजरस लग रहा है इस टाइम पर माइकल फिलाल मैं या पर आचुका हूं अपनी बाइक लिए कि जल्दी से पनी बाइक को यहीं पर पाक करते हैं टुकते बचे है वरना भी हैंडली तूट जाता आगे वैला भगवान बसे बारिश रुकवाद हो यार करसम से वरना पूरे के पूरे हैलोवीन की बैंड बच जाएगे यार इतना सब कुछ डैकोरेट हो है पूरे शहर में और सब कुछ कबार हो जाएगा इस बारिश से फिलाल चलते हैं लेस्टर के पास और देखते हैं आगे का प्लान अपना क्या है ओके गाइस तो अभी मेर उस्टे जढ़ा टेंशन लेने की जरुत नहीं है क्योंकि इसने सारा का सारा सीन जो इस सोट कर दिया है मतलब कि मिरको टैंशन हो जी थी कि आकिरकार डियामन का सीनो में मैं वेपन्स हो रही है और अगर नहीं ले जाओंग तो फिल डामन का सीनो बलास्ट कैसे करूंगा ब कि कुछ भी क्या कर गए हमाई पूरा-पगर और तरीका पता है हम कैसे जाने वाले अपने पास बाइक है हमें आइडी मिल चुकी है किस तरीके से हम लोग परफोर्मेंस करने वाले हैं डायमंड कसीनों में जल्दी से पनी बाइक उठाते हैं और निकल लेते हैं सीधा इसके में बैठे बैठे भी काफी जादा देर हो गई है और अच्छी बात तो ही है कि यहां पर बारिश बंद हो चुकी है फड़ा फट से भाई सब इतना भी घतरनाक साउंड नहीं है वह देखो वह तो साउंड डेख के डिर की बाइक का वाइक सची में रॉकेट ही लगती है कोई बाहिक तो लगती ही नहीं मुझे देखने में वाउ एक बार आप लोग सामने देखो भाई क्या मस्ती एरिया सजा रखा है पूरा का पूरा लगी नहीं रहा मैं लोस सेंटोस में हो वैसे यह बारिश नहीं होती ना तो शायद अभी लोस सेंटोस में और भी ज्यादा घर में हैलोवीन सेलिब्रेट कर रहे हैं यहां पर इतनी ज्यादा डैकॉरेशन कर रहे है कि देखने में लगी नहीं रहे कि यार यह लॉस सेंटोस है फिलाल अभी मैं पहुचने वाला हूं डामन कसीनो और आप लोग को सामने सालिब्रेशन नजर ही आ गया होगा वह लेक बिल्कुल भी ब्लास करने का मन नहीं कर रहा बटी अपना मिशन है और मुझे बिल्कुल भी मिशन से नहीं एकना लेट्स को फटा फट से अपनी बाइक लेकर अंदर चलते हैं और लेस्टर ने बिल्कुल सही का था कि यहां पर बहुत जादा सिक्योरिटी है वो भी चलते हैं एलो आई हटर आइस अपने साथ एक बहुत गलत सीन हो गया यह बंदा कह रहा है कि यहां से सिर्फ और सिलेब्रिटी स्टाफ और व्याइपी लोगों की एंट्री है लगता है लेस्टरों किसी ने गलत इंफॉर्मेशन दीदी थी क्योंकि अभी अपनी एंट्री सीन की वज़े से यह लोग एलर्ट होगे और इस बार तो डगन बॉस की सिक्योरटी है मतलब की हम लोग इतना कुछ कर के भी कसीनो में नहीं जा पाएंगे यहां पर एक गरास्ता जो की बंद है यानि के भी मुझे यह स्टंट वाला शो करना ही पड़े का बे मतलम में रु अब ही फिलाल मैं अपनी बाइक लेके यहां से बाहर आचका हूं और मेरे सामने है एक बहुत बड़ा स्टंट राम्प जो की मेरे को बहुत जादा हूं चाही पर कुदा देगा फिलाल आप लोग सोच रहोगे कि यार मैं यह स्टंट में घुस रहा हूं तो सीन कुछ ऐसा कि इन्होंने यहां पर हमें स्टंट शो करने के लिए बुला है मैं खाली खड़े रहा हूंगा यह लोग मेरे पर शक करेंगे और मज़े मज़े में मैंने क्या कर दिया प्लीज ट्रामपोलीन पी लैंड करियो वरना गलती एक्सिडेंट हो जाएगा यहां पर एक सेफ लैं कि मेरी जेब में एक पिस्तल तक ही है कोई आर्मर कुछ भी नहीं है और में यह जो काम है बिना किसी चीज के करना है फिलाल यह बोर्ट डेंचर से नहीं यह मुझे नहीं करना चाहता हूँ भाई इसमें तो गड़ बड़ी हो जाएगी मैं सहीं बता रहा हूँ यह फेल हो बड़ ओ भाई मैं डामन कसीनों से बाहर ही आगया हूँ शाइट से फिरको समझनी आ रहा है यह मैं कहा आगया पूरा स्टंट मारने की मैंने कोशिश करी थी पर हाँ मैं दिवार के उस पार आगया हूँ पर अभी अंदर का अंदर यार फिरको भाई घुमागी ही लानी हो पर लेनी पड़ेगी क्योंकि वही अभी मेरे को कोई दूसरा नया रास्ता बता सकता है कसी इनों के इंदर जाने का बड़ वीट यह बाक साइड में अलग इविंट चल रहा है यहां पर कोई रेस वागर हो रही है क्या मैं एक बार ही आगे चलके पता कर मैं वही सोचू मे इतनी दिर से अकेले स्टंट मारने में लगा हूँ हो इतने सारे लोग वहाँ पर थे तो यह बाकी स्टंटर्स यहां बाक साइड में आकर अपना मोच करने क्या ओके गाइस तो अभी मेरी फिलाल इस लेडी से बात हो चुकी है और यह कह रहे है कि हर साल यहां पर एक उसकी भी मिलने वाले है बाकी इस टर्नमेंट में करना क्या एक बाईक रेस है बस वह जीतनी है जो कि अपने लिए बहुत ज्यादा पर होने वाली है क्युकी इस के पास एक बाउकुक्त थाइन meant पोला है कि अभी सिर्फ पांच लोग और आना बाकी है जैसी वो आजाएंगे यह जो टॉर्नमेंट है यह स्टार्ट हो जाएगा जब तक हम लोग आगे चल के वेट करते हैं क्योंकि वो जो रेसिंग टॉर्नमेंट है वो यहां से स्टार्ट होने वाला है उसकी जो एंट्री से अभी ना मुझे इन भी बहुत ज्यादा है क्योंकि इनको कोई आइडे नहीं कि आखिर इनकी क्या बैंड बजने वाली इस रेस में इनकी बाइक के जितनी माक्स स्पीड है ना उतनी मैं रेस देती पोच्छाओंगा फिलाल भी रेस स्टार्ट होने वाली है ओ लेट्स क अब टाइम आ चुक है अपनी बाइक को भगाने का मैं सोचरों पहले नहीं को आगे जाने जेता हूं फिर एक ही बार में छे के छे लोगों को ना मस तरीके से पीछे करूंगा वैसे मुझे ना थोड़ा सा ज्यादा भी डेलानी पड़ना है क्यों जो बंदा सबसे आगे च अब अपनी बाइक की स्पीड सीथा चार सो पहुचने वाली है और यह आउट ऑफ कंट्रोल हो रही है अब पीछे ठुक जाता मैं सही बता रहा हूं फिलाल यह जा रहे वह सारके सारे रेसर एक गया दो गया तीसरा गया और यह ट्रॉन बाइक वाला भी गायब और हम सबसे दें दें करूझ इसका साइद सही है उसको सायट करने के चकर में वहों सही है कि इसकी बहुत अच्छी है वैसे guys एक तो ये रात की race में ऐसा होता ही है अगल बगल animals आज आते हैं और ढंक से कुछ नजर नहीं आता खेर ठीक है एक तो यहाँ पर street lights होनी चाहिती जो कि नहीं है फिलाल अभी मैंने सब को पीछे कर दिया बट वो जो ट्रोन बाइक वाला बंद है वो अभी मेरे से आगे चला रुख जाओ इसकी मैं बैंड बजाता हूं तो निकल तीरी है से कि तसी साइड चलतू वेट यह फस पर चला तू भी साइड हो लेट्स को ओके गाइस तो अभी फिलाल मैं उन लोगों से बहुत जादा आ गया चुकों बट बीट मैंने एक छोटी सी गल्दी कर दी मैं भूली क्या था कि अपनी रेस जहां से स्टार्ट हुई थी ना हमें यह वाला चेक्पोइंट क्रोस करके वापिस उसी लोकेशन पर करना होगा क्योंकि अगर वो लोग मेरे से पहले पहुच गए तो बहुत जादा बड़ी प्रॉब्लम हो जाए कि फिलाल इस टाइम पर अपनी जो बाइक है वह 400 किलोमीटर पर आर की स्पीड से चल ले मैंने एक बाइकर को तो पीछे कर रहा है पता नहीं वह अपना ओपन इसलिए इनको रास्ते से ही मैं सोच रहा हूं क्लियर कर दू लग यहां भाई यह हाया भूसा वाला बहुत तकडी चला रहा है और इसको इस टाइम पर ट्राक से अटाना थोड़ा बहुत मुश्किल है लेट्स को उसको मैंने गिरा दिया है उसका तो गलती एक्सिलेंट हो इसको बैरियर में भीड़ा हूं क्या कर रहा है तो आजो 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 ओके तो अभी दोनों मेरे से आगे जा चुके हैं बारियर बैरियर में इनको बिढ़ाने की 321 लेट्स को वह तो बहुत उच्छा लगा ओ नहीं ट्रोन बाइक वाला निकल चाहेगा तो मैं क्या कर रहा अपनी बाइक का तो बहुत बड़ी घरबड़ो चाहेगी लेट्स को खैर अभी मैं इस पर कम ध्यान देता हूं मैं अपना रेस पर फोकस कर लेता हूं मैं जीच जाओंगा कोई बड़ी चीज नहीं बस में को डर यह लग रहा है कि ट्रोन बाइक में बहुत तकड़ा बू अब तो कोई नहीं रहा सकता लो भाई सबसे पहले हम लोग वाप हो चुके हैं कि विचारा वाय बाकि दो रेसर्स का अक्सिरेंट करवा दे हमने बहुत ही जादा गलत वाला लेट्स को तो गाइस अभी फिलाल सारे के सारे रेसर्स अपना यहां पर आ चुके हैं और इसको पता नहीं क्या परेशानी हो गई है यह पहले तो उसकी बाइक लेकर आया और अभी बाइक अपनी घड़ी नहीं कर रहा है उल्टा उसकी बाइक पर ठक करे मारे जा रहा है फिलाल अपना काम होगे मुझे चलके फड़ा फट से वियाईपी पास लेना चाहिए डामन कसीनो हमें एंटर होने का हो सॉरी यहां पर भाइब बहुत ज्यादा सिक्यूरिटी बढ़ गी है मतलब डगन बोस ने ऐसी चकाप भी बंदे लगा रहे हैं ओके तो विनर अपनी बाइक से उतर चुक है और चलते हैं वियाईपी पास लेने के लिए लेट्स को ओके तो फाइनली सोचा था कि डगन बोस के आने के बाद सिक्यूरिटी इतनी भी जादा बढ़ जाएगी फिलाले जो रेसर्स हैं बिचारे परेशान हो रहे हैं कोई किसी की बाइक तोड़ रहा है कोई एक दूसरी की शकल ही देखे जारे कि आगिर यह सब क्या हो गया वाई कैसे आर गए मत कि मुरकोबिनी बाइक पार करनी है कहीं पता चला मैं यहां पर घुम रहा हूं और वो लोग मेरी बाइक चुरा के ले गए तो अलगी लेने के देने पढ़ जाएंगे यहां से अंदर चलते हैं ओके तो यह मैं अपनी बाइक लेकर आ चुका हूं सिधा कसीनो में और यह द चुका तो नहीं मुर्त शारल कोण मैं पता यह दो感ोई यह कार के लगरा है कि वैसे सकता कि कई बहुत जाया है महाइन यह वाफिया टाई कर चूड़ा के में अपनी मस्ट एंट्री हो चुके यहां पर मुझे अपना व्याइपी पास लगाना है और अंदर जाना है और फड़ा फट से भी हम लोग चलते हैं सीधा कसीनो में अब हमें यहां पे कोई भी नहीं रोकने वाला अंदर जाने से बसा अभी बीना एक चोटी सी प्रॉब्ल यह मैं गलत आगया क्या यहां पर तो देखने में ऐसा लगी नहीं रहें कि जैसे हैलोवीन पार्टी चल रहे हो क्योंकि कोई भी बंदा मुझे हैलोवीन आउट्फिट में नहीं आ रहा बढ़ा यह जो अपने गिटारिस्ट है गिटार बजा रहा है इसने हैलोवीन यहां पर आए में हैं बाकी हां अभी मुझे इन पर कम फोकस करना फड़ा फट सेना पहले मुझे एक प्राइवेट स्पेस में जाना होगा मैं तो सोचके यहां बहुत ज़्यादा भीड होगी ऐसी बीच बीच में चुप चुप के बॉम प्लांट कर दूंगा इधर भीड से बात करते हैं पता करते हैं ऑप कीछे बीड बीड लगी है आती पीछी बात भीन है कसीनों बार हुआ है यह फट अदर चलते हैं अर। हमारे पास व वेपन कैसे भीजवहर और और नहीं भी भीजवा हैगा तो पहली बता दे मैं यहां से बाहर निकल लेता हूँ फिलाला भी यहां पर मुझे कोई भी security guard तो नजर नहीं आ रहा यह एक बंदा खड़ा है यह क्या ही हमारी बात है सुनेगा weapons इसको समझ भी नहीं आएगा यहां पर आराम से खड़े हो के बात कर लेते हैं लेट्स को ओके गाइस तो भी मेरी फिलाल लेस्टर से बात हो चुकी है और वो कह रहा है कि अपने पास सिर्फ और सिर्फ आदा घंटा है मतलब उसके बात डगगन बहुत सपनी पूरी की पूरी security लेकर यहां पर आ जाएगा पार्टी इंजॉई करने के लिए और फिर तो हमारा यहां से बाहर निकलना भी मुश्किल हो जाएगा प्लस यहां पर security बहुत ज़दा बढ़ जाएगी हम लोग कोई भी bomb बगएरा plant नहीं कर पाएंगे इसलिए लेस्टर कहा रहा है कि तुम कुछ भी करके न सीधा penthouse तक पहुचो और वहां पर वो एक drone के तुरू हमारे पास weapons पहुचा रहा है सारे के सारे तो अभी बस मुझे उपर जाने का रास्ता रास्ता छोड़ो यहां तो direct lift जाते है न उपर ठीक है अभी हम लोग सीधा वही से ऊपर चलते हैं गाइस imagine करो कि एक बार को हमारे पास bombs आ भी जाते हैं बट फिर उसके बाद मैं उसे plant कैसे करूँगा मिरोंको नहीं समझा रहा है यहां पर बहुत ज़्यादा भीड है और इमने से कोई ना कोई मुझे bomb plant करते हुए जरूर देख लेगा फिलाल उपर चलते हैं और राइट लिफ्ट से मैं उपर आ चुका हूँ पर पेंट हाउस पे और अभी मुझे जाना होगा पेंट हाउस की रूफ पे जहां पर लेस्ट ने हमारे लिए weapons भिजवाए हैं ओके तो यह मैं आ चुका हूँ पेंट हाउस की रूफ पे बाकि मुझे यहां पर देखना होगा सिक्यूरिटी यहां पर भी है मैं सुच रहा था यहां पर तो सिक्यूरिटी ना हो बाकि भी मुझे कोई डरने वाली बात नहीं जब तक मैं कोई illegal काम यहां पर नहीं कर रहा हूँ मेरे पास weapons नहीं है मैं कोई चोरो की तरह नहीं चल रहा हूँ normally बस मैं area scout कर रहा हूँ कि कहा से मैं इसकी चछत पे जा सकता हूँ क्योंकि ट्रावर नहीं वेपन्स इस चत पे नहीं ऊपर वाली चत पे विजवाया है सीधी सी बात है यार यह एक normal penthouse है जहां पर normal public PA यहां पर भिजवाएगा तो कोई भी drone को देख लेगा तो अभी बाकी चीज़े मुझे नहीं देखनी मिरको ना बस कुछ भी करके उपर तक पहुचना है और उपर तक पहुचने का रास्ता मुझे मिल गया लेट्स को लेट्स को यहां पर इन जाडियों के बेच से होता हुआ चुपते हुए मैं आगे जाने वाला हूं कुछ पता नहीं है पता चला नीचे जाडियों में CCTV टीवी कैमरा लगा रहे हो बाकी यार मैं भागता हूँ यहां पर तो आ गया था मिरको लग रहा था इदर उपर जाने का रास्ता होगा बट है रास्ता पर बहुत ज्यादा रिस्की है सी था पांच मंजिल नीचे जाकी गिरूंगा मैं यहां से नहीं जाने वाला मुझे को अब फटा फटा से मैं जाड़ियों में कुटता हूँ और अराम से मैं यहां पर एकदम धीरी धीरी आगे पढ़ने वाला हूँ यह रास्ता गाइस पूरा क्लियर है यहां पर कोई भी नहीं है और अभी मैं आ चुका हूँ स्वीमिंग पूल की दूसरी साइड पे क्या मैं मैं इसके ऊपर जा सकता हूँ वाओ अभी मैं स्वीमिंग पूल के अंदर आ चुका हूँ और गाइस यह देखो मेरे को पीछे जाने का रास्ता मिल गया बट यहां पर नहीं एक सिक्योरिटी गार्ड है जो कि अभी लेफ्ट चाइड पे गया है मैंने उसे पूरा जाते व इसके पास एक assault rifle भी है M416 तो एक काम करता हूँ मैं उसके दुबारा आने का वेट करता हूँ जब तक यह जो स्वीमिंग पूल है इसको टाप के मैं इधर शुबदाता हूँ मेरे साब से जब वो इधर आएगा तो शायद मुझे नहीं देख पाएगा लेट्सको मेरे को तुरांत जाके उसके मारना पड़ेगा रुख जो थोड़ा सा ओ विट जब पीछे कुम के चाहेगा मुझे से तम मारना होगा क्योंकि यहां पर कोई CCTV कामरा यह तो ज्यादा पास आ एक सिकनी स्की टांग ले अभी इसके मस्त मुका मैंने बचा दिया है ओ विट भाई पर होता ना अपनी बैंड वज्जा थी तो अभी CCTV कैमरा सामने ही है इसके पास मुझे गन मिल गई है गाइस एक नहीं मुझे इसके पास से दो गन मिल गई है और अच्छी बात तो यह है कि दोन्यों गन में सप्रेसर लगा हुए मुझे भी फटा-फट से ना इन पर बुल यहां पर चत पे भी बहुत गदर वाली सिक्योरिटी लगा रखी है अगर कुछ भी गड़वाडवी ना तो यह बच जाएंगे और अलाम बजे उससे पहले मैं अलाम कोई फोर डालूगा यह वाला CCTV गया लाइट भी गई बाकि यहां पर यह वाले जो रूम है इक बारी मै आइवन कसीनों की इलेक्टरिसिटी कट हो जाएगी पर यह सिर्फ इतना सा सोकेट नियों गया इतने बड़े कसीनों का शायद आगे भी कुछ रूम से हैं और हो सकता है वो भी रूम क्या पता इसी चीज के हो या फिर कुछ ना कुछ तो इसके इंपोर्टेंट होगा मैं इपरी रूम के इंदर चल के देखता हूँ खत्रा हो सकता है इस रूम में कोई है नहीं है यहाँ पर भाई साब मेरे को समझ आ गया अभी क्या करना है तो पहले मैं जाता हूँ उपर से बॉम लेकर आता हूँ जो लेस्टर ने में बिजवाए है उन बॉम को लेकर आने के कर दूंगा और जब पूरे में अन्धेर हो जाएगा फटावट से बॉम प्लांट कर दूंगा यह पास ज्यादा टाइम लीया यह सारा का सारा का मुझे जल्दी से जल्दी करना है लाइट सारी की सारी ब्लास कर देता हूँ ताकि कोई CCTV रह भी जाए ना तो भी उसके इंपर कोी है आंगे मेरे सापसे कोई भी नहीं ओ लाइट एक अलाम है यह भी गया पाकि मुझे मुझे कोई भी मेरे को नहीं नहीं किया है और मुझे उपर जाने की सीडीए मिल चुक्ही है तो चलो गाइस फाइरी इतनी महनत के बाद मैं आ चुका हूं डामन कसीनो की है बाकि यहां पर कोई भी कैमरा मुझे आस-पास नजर नहीं आ रहा है सामने के लिकॉप्टर खड़ा हुआ है बट मुझे नहीं लगता है इससे मुझे कोई प्रॉब्लम है और यह वो ड्रोन जो की लेस्टर कंट्रोल कर रहा है वो मुझे देख रहा होगा इस टाइम और यह वो बैग जिसके अंदर बॉम्स हैं और कुछ वैपन है फटा फट से गाइस निकाल लेते हैं और लैस्टर यहां से ले जाएगा तो अभी मैंने इसमें से सारा का सारा इंपोर्टन समान अपने लिए बाहर निकाल लिया है जिसके तो मैं डामेंड कसीनो को ब्लास करने बॉम्स इसको प्लांट करने वाला हूँ इससे क्या होगा जब भी मैं बॉम्स को चाहूंगा फूटेंगे और यह सारे के सारे सॉकेट्स जितने भी हैं सब कुछ डिस्ट्रॉय हो जाएंगे पावर सप्लायर्स और पूरे को पूरे डामेंड कसीनों की एलेक्रसिटी बाकी बच्ची बेस्मेंट और बाकी दो ग्राउंड फ्लोर्स तो अभी मैंने यहां पर हर एक रूम में अच्छे से बॉम्स लगा दिया है बस एक यह वाला लास्स रूम रह गया था यह नीचे से धुवां कहां से आ रहा है वाई हलो पहले से किसी ने आग लगा रखी क् भी तो होगा यह पकाउसी का वेंट होगा आउट वाला यहां पर भी बॉम लगाते हैं अपना काम हो गया सारे बॉम अंदर रखने हैं यह सामने किसी को कुछ नी बता हम पीछे क्या कर आ रहे हैं लेट्स को पूरा चटवत सब घूम कर आ गया वाई आज तो मैंड आवन क क्या हैं जैसे यहां कोई बहुत बड़ी बिजनस डील होने जा रही हो फिलाल हां मैं बिल्कुल सही था यहां पर नीचे केचन है और वो जो स्मोक था शायद से वो यहीं से आ रहा होगा इधर नहीं मेरको तो में नहीं अभी सीधा ग्राउंड फ्लोर पर चलते हैं ना यह पूरा का पूरा माहोल चेंज हो जाएगा फिलाल यहां पर इलेक्ट्रिसिटी तो नहीं गई है मतलब शायद डामन कसीनों का कोई और भी बैटरी वेकप है लेकिन हां यहां पर काफी ज्यादा अंधेरा हो चुका है पर में जो एरिया ना यहां पर कुछ खास जादा सूरज भी नहीं निकल रहा है फिलाल हां यहां पर अंधेर है यहीं सही मोगा अपने बॉम वगारा मैं बाहर कर लेता हूं और यहां पर कोई भी कैमरा नहीं है एक बॉम तो यहां पर अपना बनता है लेट्स को एक बॉम मैंने लगा लिया है दूसरे वाले बॉम को लोग यहां पर लगाते मुझे ग्राउंड फ्लोर के हर एक पिलर पर अच्छे से बॉम लगा नहीं होंगे फिलाल यहां पर अंदर भी कोई कैमरा नहीं है मुझे लग रहा था डामंड कसीनों के अंदर बहुत सारे कैमरे होंगे मतलब हो सकता है हो बट हाइड हो कुछ पता है पर अंधेरे में कुछ भी खास नहीं दिखने वाला कहीं कहीं पर अंधेर हैं कहीं कहीं पर नहीं भी है तो थोड़ा बहुत समल के बागी मेरे पास जो गन है मैं M416 कि मैंने उस ट्रिरिस्ट की उठाई थी इसमें एक मस्त टोर्च भी है आगे थोड़े फोड़े बहुत वेट यहां पर कुछ लोग हैं राम से बॉम लगाऊंगा अंदर सीधा पॉर्ट सेट के यह वाला बॉम जादा गलत जगह पे लगा है एक यह मेनेजमेंट वाला एरिया इस तरफ में अभी तक नहीं गया था शायद से यह ओफिस जाने का रास्ता होगा यहां पर भी मुझे कोई नजर नहीं आ रहा है तो फटा फट से एक बॉम मैं यहां पर भी लगा देता हूँ और बॉम के साथ साथ मुझे लेस्टन ने का था कि अगर हमें कसीनों को अच्छे से ब्लास करना है ना तो इधर मैं यह थोड़ा सा ऐसे फ्यूल भी डाल देता हूँ ताकि आंक जो तो गाइस अभी ना मैंने हर एक पिलर पर अच्छे से बॉम लगा दिये हैं मतलब कि हम लोग सिर्फोर सिफ दस से पंद्रा बॉम के अंदर यह पूरा को पूरा डामन का सीनों गिरा डालेंगे अब आप लोग समझ के होंगे वह कैसे क्योंकि देखो पूरी की बूरी बिल करना तो हम लोग अच्छे से डिस्ट्रॉय करके जाएंगे इस वाली वॉल पर लगा देता हूं सामने भी यहां पर एक बॉम लगा देते हैं बहुत सारे बॉम हो चुके हैं डगन बहुत यहां पर आने ही वाला होगा मुझे फटा फट यहां से निकलना होगा बाकी जो य से बाहर निकल के इन सभी को ब्लास करना है ताकि जो बिल्डिंग है यह पूरी की पूरी गिर जाए लेट्स को कहां से बाहर निकले हूं को थोड़ा अजीब सा लग रहा है पतानी क्यों ठीक है रवास से कोई डरने वाली बात नहीं है जहां से हम लोग अंदर आये हैं मैं अभी वहीं से बाहर जाने वाला हूं पर भाग के क्योंकि अपने बास बहुत कम टाइम है डगण बहुत आ गया ना तो अपना बाहर निकलना मुश्किल हो जाए का यहां से का समसे लेट्स को गाइस फाइनली सारे के सारे बॉम्स डावन कसीनो में प्लांट करके मैं वहां गर जाए तो चलो गाइस टाइम आ चुका है लोस सैंटोस की सबसे ज्यादा लक्शुरी सबसे महंगी चीज को ब्लास्ट करने का बट एक सिकिन यह पीछे क्या कर रहा है बाई मुझे लग रहा है कि इसको सम्मालुम पढ़ चुका है और मेरे मुडते यह मुझे मारने वा लेट्स को पीछे फोड दिया है और अभी फटा फट में अपनी बाइक यहां से निकाल लेता हूं भाई सब पता नहीं उस ग्रिनेट से डगण बॉस को कुछ हुआ या फिर नहीं ओ तेरी मैं यह गिर चुका हूं पका वो मुझे पकड़ने मेरे पीछे आई रहोंगे या रुख जाओ ओकी गाइस तो भी फिलाल मैंने अपनी बाइक यहां पर उठा लिए जल्दी से स्टार्ट कर लिए पर सामने से यहां पर भी बंदे आना स्टार्ट हो गए हैं और मेरे पास एक पिस्टल है जो कि मैं बाइक बैट कर चला सकता हूं ओ भाई कुसीनों का तो ब उसने पूरा का पूरा शायर इस टाइम ब्लॉक करवा दिया है ताकि हम लोग कहीं पर भी भाग के ना जा पाएं वेट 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 सामने से भी उसकी गाडी के सायरन की आवाज आ रही है एक जगह है जहां पर मैं शायद से सेफ रह सकता हूं बाकि मुझे भी लेस् कर सकता है सामने से ट्रेन आ रही है ट्रेन में बैठके निकल लूगा नहीं यार वह भी रिस्क हो सकता है पता चला ही आगे लिए जाके ट्रेन रुकवा दे हाथ यही है वह जगह जिसकी मैं बात कर रहा था बस मुझे आगे जाना है थोड़ा सा और वहां एक टैनल है जिस बात नहीं जल्दी से मैं अपनी बाइक हमी पर खड़ी करता हूं और लेस्टर को फोन मारते हैं देखते हैं आकरकार लेस्टर हमें क्या बोलने वाल है ओकी गाइस तो भी मेरी फिलाल लेस्टर से बात हो चुकी है और वह कह रहा है कि तुमना टैनल की दूसरी साइट से ज क्योंकि इस ताइम डगण की सबसे महंगी प्रोपर्टी मैंने ब्लास कर दिया है वह आपर अपनी सिक्योरिटी के साथ सेलिब्रेट करने आ रहा था और इसकी आखो के आगे पूरी बिल्डिंग ब्लास करी उपर से मैंने उसके उपर ग्रिनेट फैक दिया बट लगिली श तो अभी फिलाल मैं अपनी बाइक लेके इस टनल से जल्दी से जल्दी बाहर निकलने वालों बट वेट ओ भाई साथ यहां पर तो और भी काफी सारे बंदे बेठा रहे इनोंने और इधर तो आगे जाने का रास्ता भी नहीं है और पीछे भी पूरा का पूरा रास्ता इ मारें नीचे उच जा रहे हैं अभी मैंने अपनी बाइक ओ नहीं यहां पर बहुत बड़ी करपड होगी है उसको मालूम ही पड़ा है कि मैं पीछे से आ चुका हूं फिलाला भी मिर कोई से मारना पड़ेगा सामने वाले को भी मैंने मार दिया अरे नहीं यार बहुत ज्या शाहत से जल के मर गया उस आख को पार करने के चक्कर में सामने एक बंदा हो रहा है इसको भी मैंने मार दिया है पीछे भी खत्रा है सामने भी खत्रा है ओविट भाई यह फाइट बहुत जगा पे हो रही है गाइस अपना इधर से बाहर निकलना तो सची में बहुत हुन है और भी काफी सारे बंदे सामने हैं जिन से लड़ना बहुत जादा है स्टाइम हार्ड हो रहा है लेट्स को मैं पर एक बंब डालना हूं और इस बंब को मैं भी मस एकदम ब्लास करने वाला हूं अपने पास कोई और और ऑप्शन निया इनको मारने के लिए जितनी लेली में बॉंब ब्लास करूँगा उतनी असानी से मरने वाले हैं अपने पास ज्यादा बॉंब भी नहीं है मुझे उसका भी थोड़ा सा ध्यान लखना है लेट्स को काफी सारे बंदे मैंने यहां पर मार दियें बट बार से पुलिस वालों ने भी हमें घिर लिया है जो मुझे लग रहा था कि घूम क्या रहे हूंगे लेट्स को लेट्स को मुझे यहां से बहुत तीजी में अपनी भगानी होगी जो कि मैंने भगा लिया है अब बस यहां पर कोई मैट्रो आ जाए कुछ आ जाए बाकी मैं फटा फट से ना लेस्ट्रो को फोन करके भोल देता लेट्स को ओके गाइस तो अभी फिलाल मैं अपनी बाइक को भगाता हुआ उस जगह से काफी ज़्यादा दूर आ चुका हूं पुलिस स्वालों को पता नहीं कैसे मेरे लोकेशन पता चल चुकी है और वो शायद से इस टाइम मेरे को ट्रेस कर रहे हैं मैं अच्छा कासा अंडर्ग्राउंड था वर्ट मैं खाली पीली अंडर्ग्राउंड से बाहर आ चुका हूं यहाँ पर तो पका वो मुझे ढून डालेंगे मुझे वहापिस अंदर चलना चाहिए वह जगह शायद से पहले से जादा सेफ थी और राइट गाइस तो अभी ना फिलाल मुझे इस टनल में वेट करते करते बहुत जादा देर हो चुकी है लेस्टर ने मुझे यहाँ पर रुकने के लिए बोला था क्योंकि बाहर डगन बॉस के गुंडे हमारा पीचा कर रहे हमें मारने के लिए और डगन बॉस ने पूलिस को भी अपनी अंडरी कर लिया है तो पूलि लेस्टर इस मैट्रो स्टिशन की बाहर मेरा वेट कर रहा है मुझे यहाँ से बाहर निकलना होगा क्योंकि वही अभी हमें बचा सकता है बट लेस्टर बचाने नहीं आया लेस्टर यहाँ पर आया है कि हम दोनों मिलके जाएंगे डगन बॉस को मारने के लिए पता नहीं सब कैसे होने वाला है फिलाल हाँ भी लेस्टर हमारे साथ है तो जादा बेटर रहेगा पहले आर फ्रैंकिलिन ट्रैवर में से कोई ना कोई होता तक इतना असान रहता था काम भट अभी काफी जदा प्रॉब्लम हो चुकी है फिलाल अभी मैं यहाँ से बाहर आ चुका हू होगा ओके ओके लेस्टर पहले गाड़ी में बैट इनसे हम लोग बाद में लड़ते रहेंगे बाकि यह जो गाड़ी लेकर आया ना यह सची में बोगती ज्यादा पावर्फुल है वेट मैं एक बार इससे को शॉर्ट फायर करके दे ओ नहीं नहीं रुक जाओ अभी गाड़ी के इसलिए पावर यूस करने का मनना मेरा बिल्कुल भी नहीं कर रहा बट यह जो पुलिस वाले हैं यह हरकत ही कुछ ऐसी करने है कि अभी मेर कोई करना ही पड़ेगा एक सेकिंड के अंदर हर कोई मारा जाएगा यह इतना जादा पावर्फुल वैपन इस का मुझे याद रखना है मारेगा तो शायद से अपना वही रिच मैन वाला दोस्त तो गाइस अभी ना लेस्टर कह रहा है कि डगण बॉस ने अपनी घर के बार बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी लगा रहे और हमें ना कुछ भी करके अपनी गाड़ी नहीं रुगनी है अ अभी कुछ इसी टाइब का सीन हम लोग आगे भी करने वाले हैं बहुत ज़्यादा गलत फाइट हो चुकिया मुझे मुझे अपनी गाड़ी नहीं रुकनी है ऐसा मुझे लेस्टर ने बोला है और सही कह रहा था वरना अपनी गाड़ी में आग लग जाएगी मिलको बस आ पचास से साथ गाड़ी थी सारी की सारी यहां पर मैंने ब्लास कर दिया बट अभी अंधर और भी गाड़ी हैं पता नहीं मैं इसे अंदर कैसे लेकर जाने वाला हूं बढ़ा सब कुछ एक ताम अच्छे से ब्लास कर देंगे खतरनाक लेट्स को गाइस टाइम आ चुका है पर पड़ापट से अंदर जाने का बाइस आप कितने बंदि अंदर भीठा रहा है कि एक सींट रुकना जारा की ऐसी की तैसी पूरा पूरा घरी डिस्ट्रॉय कर दूगा बढ़ा नहीं घरी ड्रिश्ट्रॉय करना घर पे मैं एक शॉट भी फायर करने वालाऊ उसके अग कोई है के लेफ्ट में में को देखना पड़ेगा ओ तेरी अभी तो बहुत सारे बंदे बचे हैं यार रुक जाओ वो थोड़ा सोच समझ के इंसे लड़ना होगा ये भी गया पीछे भी थोड़े बहुत बंदे बचे हैं इसके ओपर भी करा फायर बागी अब चलते हैं सीध का भागने कोशिश करेगा तो मैं चारा तरफ के दर्वाजे पहले पूरा देख के चलना होगा लेट्स को यह मैं आच चुक हूँ उसके ओफिस में ओफिस में तो नहीं होगा कि मैं सबसे पहले ओफिस में ही आने वाला हूं बट क्या पता टेबल के नीचे वह चुपाओ स यहां पर तो इन्होंने भंदे भरे के बिठा रहे हैं रुक जाओ तो वहां पर फिकना थोड़ा सा हार्ड होगा तो नहीं यहां बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है बस आगे बुच जा है तो कोई दिक्कत नीं होगी और मेरे पास मता हुए वह तेरी मिरकों निकला होगा मैं दूसरे गेट से अंदर आ रहा हूं जब तक यह लोग अपना fire extinguisher से आग भुजाएंगे ओपर से कूद किया है मुझे मारने के लिए वेट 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 लेट्स को वटवट से वाला gate open करता हूं यहां पर एक सिलंडर पढ़ा यह भी मैंने blast कर दिया इसक यहां पर एक बेसमेंट भी है यहां नीचे एक बेसमेंट है वैसे नीचे जाने में मुझे थोड़ा पूर डर तो लग रहा है बट अभी करना क्या है हमें नीचे जाने होगा फिलाल यहां पर कोई भी नहीं है अपनी गन पूरी रिलोड करके रखता हूं लेस्टर बाहर के बंदों को देख रहा है यहां पर यहां पर तो मुझे कोई देखनी को नहीं मिला इधर एक रूम है यहां यहां पर गेट खोल के देखता हूं यहां पर ओ तेरी भाई मैं कोंसा कीड़ा यहां पर बैठा हुआ है मकड़ी जैसा बात नम पता चला वहां उसकी उंगलिया थी फिलाल अभी मुझे य गेट खोलते हैं यह वाला रूम हो गया यह वाला रूम हो गया अभी सामने वाला रूम बचा है यह वाले रूम के और यह यह एक बड़ा रूम नहीं है भाई यह सरेंडर क्यों कर रहा है हेलो इते ओ तेरी भाई साथ इसलिए सरेंडर कर रहा है तेरी बैस की एक्टिंग करके दिखाएगा तो गाइस अभी फिलाल डगण बोस हमारे हाथों लग चुका है और अभी इसके बास भागने है कोई रास्ता नहीं है दो लाते ही पड लेते हैं और अभी हमेरा इसे यहां से लेकर फटा-फट से निकलना ही होगा वरना इसकी और सिक्योरिटी आएगी तो बहुत ज़्यादा बड़ी प्रॉलम हो सकती है वे उट्बे कैस हो गया हमें ही तो भी फिलाल लेस्ट्रों भी नीचे आ चुका है और लेस्ट्रों कह बस तो अपनी गाड़ी ठीकाने लगाने गया था क्योंकि अगर वो पुलिस वालों के या फिर किसी और की हाथ लग जाती ना तो अपना यहां से एसकेप करना बहुत मुश्किल हो जाता फिलाल हम लोगों ने डगन बोस को पकड़ लिया है और यह भी अपना चुप-चाप से यहां पर आकर बैठ चुका क्योंकि इसको मालू मैं भी कुछ नहीं कर सकता वैसे इसको मारने का मन तो बहुत जादा है मतलब सर भी बजाने क कमन है बट उस बंदे ने बोला है कि उसे यह जिंदा चाहिए वरना तो अभी तक मैं इसको मार देता फिलाल अभी लेस्टर पतानी किसी से कोल पर बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट बात कर रहा है डगन बॉस को लेकर पतानी शाहत से अब लेस्टर की सारी की सारी प्रोप कर देना इस वीडियो पर एम करते हैं 1.3 मिलियन लाइक के लिए तो सभी लोग जाओ जल्दी से लाइक का बटन दबा के गोल कंप्रीट कर दो और जो भी चैनल पी नहीं है चैनल को सब्सक्राइब कर देना मुझे कॉमेंट में जाके जरूर बताने कि आपको यह वाला कर दो